hydrogen spectrum, हमारे पास इलेक्ट्रॉन बहुत सारे ट्रांजिशन कर सकता है, उनके कुछ नाम हैं हमारे पास। जैसे अगर हमारे पास n is equal to one पर ट्रांजिशन होता है, कहाँ से होगा? कहीं से भी हो सकता है, इन्फिनिटी से हो, है ना, इस तरीके से हो सकता है भाई, इन्फिनिटी से आ रहा है या यहाँ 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 से आ रहा है। अगर n is equal to one पर गिर रहा है तो उसको बोला जाता है लाइमन सीरीज़। और इन सबकी एनर्जीज जो होती हैं वो इस तरीके से होता है कि ये लाइट यूवी रीजन में गिरती है। उसके बाद आता है हमारे पास दूसरी बामर सीरीज़। बामर सीरीज़ में हमेशा हमारे पास फाइनल स्टेज क्या होती है, n इक्वल टू टू। वो कहाँ से आ सकती है? मान लो इन्फिनिटी से आ रहा है, अगर वो टू पे आ जाए तो भी ये बामर है, यहाँ से भी यहाँ पे आएगा तो भी बामर है, यहाँ से आएगा तो भी बामर है, यहाँ से भी आएगा तो भी हमारे पास बामर है। ठीक इसी तरीके से हमारे पास पाश्चन सीरीज़ होती है। अब देखो ये विजिबल रेंज में ये अल्ट्रावायलेट थी और ये इंफ्रारेड में है, तो इंफ्रारेड में हमारे पास देखो यहाँ से बेसिकली इन्फिनिटी से तीन पर गिरेगा, ये यहाँ से तीन पे गिरेगा, ये यहाँ से तीन पे गिरेगा, ये सब पाश्चन सीरीज़ है। सिमिलरली n equal to four पे गिरेगा तो ब्रैकेट सीरीज़ होती है, n इक्वल टू फाइव पे गिरेगा तो फंड सीरीज़ होती है, सो पी साइलेंट होता है। तो अलग अलग इन सीरीज़ के नाम दे दिए गए हैं, ये आपको याद होने चाहिए। अब यहाँ पर कुछ चीज़ें हमें पता होनी चाहिए, जैसे लाइमन सीरीज़ में हमारे पास जो भी वेवलेंथ होती है उसकी एक रेंज है हमारे पास, वो रेंज क्या है, लाइमन सीरीज़ है 90 से लेकर के 120 नैनोमीटर तक, ये अल्ट्रावायलेट रीजन की रेंज है। बामर में हमारे पास रेंज आती है 360 से सेवन सॉरी सिक्स सेवेंटी तक नैनोमीटर, ये हमारे काम की है। और इसमें भी देखो 360 कौन सी होगी और 670 कौन सी होगी। देखो बड़ी वेवलेंथ यानी कि छोटी एनर्जी, अगर वेवलेंथ बड़ी है इसका मतलब एनर्जी छोटी है। अगर मैं बामर की बात कर रहा हूँ यानी कि एन इक्वल टू टू पे टपकने वाले, और उसकी सबसे कम एनर्जी कौन सी है, ये वाली, फिर उसके बाद ये है, फिर उसके बाद ये है, फिर उसके बाद इस तरीके से आती जाएगी और आगे जाकर के तो एनर्जी के डिफरेंसेस बहुत कम हो जाते हैं। तो हमारे पास मेनली हम तीन वेवलेंथ्स को याद रखेंगे। जो सबसे कम एनर्जी वाली होगी है ना, इसको हम बोलते हैं ये अल्फा है, नेक्स्ट वाली बीटा कहलाएगी, तीसरी वाली इस तरीके से गामा कहलाएगी। तो हमारे पास तीन बामर सीरीज में आप याद रख सकते हो। इसको बोला जाएगा एच अल्फा, वो होती है सिक्स सेवेंटी नैनोमीटर की। फिर आती है एच बीटा, वो होती है फोर हंड्रेड नैनोमीटर की, और फिर आती है एच गामा, वो होती है हमारे पास थ्री सिक्सटी नैनोमीटर। इनके कलर्स भी आप याद रख सकते हो, ये होती है वायलेट, ये होती है हमारे पास ब्लू, ये होती है हमारे पास रेड। याद रखना चाहो तो रख लो, लेकिन हमारे लिए सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ क्या है, किसी भी एन से टू पर गिरेगा तो वो बामर सीरीज़ है। सिमिलरली पाश्चन सीरीज़ क्या होगी, एन इज इक्वल टू थ्री पे गिरेगा, ये वन था, टू था, थ्री था। पाश्चन सीरीज़ में हमारे पास जो वेवलेंथ होती है वो किस रेंज की होती है, वो होती है एट ट्वेंटी से लेकर के वन एट एट ज़ीरो नैनोमीटर तक। इससे ज़्यादा चीज़ें आपको याद रखने की ज़रूरत नहीं है मेरे हिसाब से, तो ये भी नहीं याद रखोगे तो भी आपका काम चल जाएगा। ये वैल्यूज़ आपको याद होनी चाहिए।
Nu one is the frequency of the series limit of Lyman series, nu two is the frequency of the first line of Lyman series and nu three is the frequency of the series limit of Balmer series. तो यहाँ पे हमें कुछ रिलेशन बताना है, बहुत ही अच्छा सवाल है। पहले तो एक चीज़ समझो कि हमारे पास यहाँ पर मैं इस तरीके से लेवल्स बना लूँगा। ये है मेरे लिए n is equal to one two three, है ना, ये कुछ वैल्यूज़ हैं। अब एक बात बताओ, लाइमन की बात कर रहे हैं यानी कि हमारे पास वन पर गिरेगी, अब यहाँ से भी गिर सकती है, यहाँ से भी, ये सब लाइमन सीरीज़ है। इनमें से पहला किसे बोलोगे और सीरीज़ लिमिट किसे बोलोगे? तो फर्स्ट हम इसको बोलते हैं सीरीज़ लिमिट, जो इन्फिनिटी से आ रही है उसको सीरीज़ लिमिट बोलते हैं। तो देखो न्यू वन की वैल्यू क्या है, सीरीज़ लिमिट ऑफ लाइमन। तो हमारे पास सीरीज़ लिमिट यानी इन्फिनिटी से जब इलेक्ट्रॉन यहाँ पर आकर के गिरेगा, इससे जो हमारे पास रेडिएशन निकलता है वो उसकी फ्रीक्वेंसी होती है न्यू वन। इसी तरीके से आप न्यू टू और न्यू थ्री पता करो क्या चीज़ें हैं, उसके बाद इनमें से कोई एक रिलेशन सही रहने वाला है। वीडियो को पॉज करो, क्वेश्चन को सॉल्व करो। इसका करेक्ट आंसर है ए। सॉल्व करना शुरू करते हैं। देखो हमारे पास nu two is the frequency of first line of Lyman. Lyman की फर्स्ट होगी जो यहीं से इस तरीके से आएगी, तो हमारे पास न्यू टू बना दो भाई, ये है मेरे पास न्यू टू, ठीक है। और न्यू थ्री क्या चीज़ है, series limit of Balmer. Balmer क्या होता है, जो टू पर गिरता है, और सीरीज लिमिट की बात हुई यानी इन्फिनिटी से जब गिरेगा, इन्फिनिटी से गिरेगा यहाँ पर, ये निकलती है हमारे पास न्यू थ्री, न्यू थ्री। अब एक बात बताओ, इन्फिनिटी का एनर्जी लेवल तो होता है ज़ीरो, इसका भी कुछ एनर्जी लेवल है, इसका भी कुछ एनर्जी लेवल है। यहाँ से इलेक्ट्रॉन यहाँ पे आएगा तो लेट से उससे जो एनर्जी निकलती है वो होती है ई वन। क्या वो एनर्जी इससे जो निकली है और इससे जो निकली है दोनों की मिलाकर के होगी, क्योंकि टोटल एनर्जी तो इन दोनों के बीच में जो गैप है वो तो सेम है। यहाँ पर मैं लिख दूंगा E one is equal to E two plus E three. अब फोटॉन्स के लिए हमें पता है energy is proportional to frequency, तो यहाँ पर आ जाएगा nu one is equal to nu two plus nu three, और इसी को आप रीअरेंज करोगे तो nu one minus nu two is equal to nu three आ जाता है। A becomes our correct answer. अब यहाँ पर इसी का एक वेरिएशन हो सकता था, अगर वेवलेंथ की टर्म में आपसे पूछ लिया जाए तो क्या करोगे, तो देखो energy H C upon lambda होती है, इसी केस को आप लिख सकते थे one upon lambda one is equal to one upon lambda two plus one upon lambda three. अब इसी को रीअरेंज करके आपके पास सवाल क्या आ जाता है, यहाँ पे आ जाता, अगर ऑप्शन हो सकता था lambda one is equal to lambda two lambda three upon lambda two plus lambda three, इस तरीके के ऑप्शन दिए जा सकते थे, तो वो भी आपको सॉल्व करने अब आ चुके हैं।
The first three spectral line of hydrogen atom in Balmer series are given as lambda 1, lambda 2, lambda 3. Considering the Bohr atomic model, the wavelengths of the first and third spectral lines lambda 1 upon lambda 3 are related by a factor of approximately x into 10 raised to power minus 1. The value of x to the nearest integer is. बहुत ही सिंपल सवाल है। हमसे वेवलेंथ का रेशियो पूछा है। वेवलेंथ कैसे निकालते हैं? हमारे पास वेवलेंथ के लिए फॉर्मूला क्या है? One upon lambda is equal to R Z square one upon N one square minus one upon N two का स्क्वायर। अब अगर हम बात करें लाइमन के लिए, है ना, क्या है यहाँ पर बामर सीरीज़ की अगर बात हो रही है तो बामर में हमेशा लाइमन में वन पे गिरता है, बामर में टू पे गिरता है, तो एन फाइनल की वैल्यू हमेशा टू रहने वाली है। उसके बाद lambda one, lambda two, lambda three इस तरीके से है। इसका मतलब लैम्डा वन क्या कहलाएगी, जो हमारे पास फर्स्ट वेवलेंथ है, यानी कि थ्री से अगर आप टू पे जाते हो तो निकलता है लैम्डा वन, फोर से अगर आप टू पे जाते हो तो निकलता है लैम्डा टू, फाइव से अगर आप टू पे जाते हो तो निकलता है लैम्डा थ्री। इस तरीके से आपके पास लैम्डा वन, लैम्डा थ्री निकालना आ जाएगा। इनको इस फॉर्मूले में डालो और उनके रेशियो आपको बताने हैं। वीडियो को पॉज करो, क्वेश्चन को सॉल्व करो। इसका करेक्ट आंसर है पंद्रह। कैसे है? बहुत ही आसान है। देखो मैं लिख सकता हूँ one upon lambda one is equal to R one upon two का square minus one upon lambda one क्या है, थ्री से लेकर के, तो थ्री का square which is equal to R into ये क्या वैल्यू आ जाती है, देखो ये नाइन है, ये फोर है, तो nine minus four becomes five divided by nine into four, nine into four हो जाता है हमारे पास थर्टी सिक्स। ठीक है, वन अपॉन लेमडा टू की वैल्यू कितनी आ जाती है, वन अपॉन लेमडा टू की वैल्यू आ जाएगी आर वन अपॉन टू का स्क्वायर, क्योंकि फाइनल बामर में हमेशा N is equal to two हो जाएगा, माइनस इनिशियल कितना था फाइव, तो वन अपॉन फाइव का स्क्वायर। अब ये क्या बन जाता है, ये तो है फोर, ये है ट्वेंटी फाइव, तो twenty five minus four which is equal to twenty one divided by twenty five into four, वो हो जाता है हमारे पास हंड्रेड। ये इस तरीके से हमसे पूछा है, ओ सॉरी ये लेमडा थ्री था ना, दिस वाज लेमडा थ्री। हमसे पूछा है lambda one upon lambda three, तो आपको कर देना है, ये अगर इक्वेशन है वन, ये है इक्वेशन नंबर टू, तो आपको कर देना है two divided by one, two divided by one. यहाँ से हमारे पास वैल्यू आ जाएगी lambda one upon lambda three is equal to, देखो आर से आर कट जाएगा, टू डिवाइडेड बाय वन वो हो जाएगा twenty one upon five multiplied by thirty six upon hundred. अब इसकी अप्रॉक्सीमेट वैल्यू हो जाएगी हमारे पास x into ten raise power minus one. यहाँ से हमारे पास वैल्यू आ जाती है x is equal to twenty one into thirty six divided by फिफ्टी, या फिर आप इसको लिख सकते हो forty into thirty six divided by hundred, ये सॉरी फोर्टी टू होगा यहाँ पे, forty two into thirty six divided by hundred. अब आप इसको सॉल्व करोगे तो ये वैल्यू आ जाती है हमारे पास x is equal to fifteen point one two, यानी कि x is equal to fifteen बन जाता है हमारा correct answer. A hydrogen atom has electron in the third excited state. The number of different possible photons lie in which of the following series? बहुत ही अच्छा सवाल है। एनर्जी लेवल्स बनाओ, ये है n is equal to one, n is equal to two, n is equal to three। यहाँ से इलेक्ट्रॉन कहाँ कहाँ गिर सकता है, उसके करस्पॉन्डिंग कौन कौन सी लाइन्स हमें देखने को मिलेंगी। वीडियो को पॉज करो, क्वेश्चन को सॉल्व करो। इसका करेक्ट आंसर है, पता कर लेते हैं। पहली बात तो मैंने यहाँ पे एक एनर्जी लेवल कम बनाया था। देखो थर्ड एक्साइटेड स्टेट है, ऐसे ही तो गलती होती है। n is equal to four होगा, ground, first excited, second excited, third excited. Alright, यहाँ से कौन कौन से आ, हमारे पास ट्रांजिशंस हो सकते हैं। देखो हमें पता करना है, लाइमन, बामर, पाश्चन सारे ही देख लें, ठीक है। तो यहाँ से अगर मैं नीचे इस तरीके से गिरता हूँ, या फिर यहाँ से भी नीचे गिरूंगा, या यहाँ से भी नीचे गिरूंगा। देखो यहाँ से इलेक्ट्रॉन इधर आएगा फिर ये गिरेगा, तो बेसिकली मुझे तीन लाइमन सीरीज दिख रही है, थ्री लाइमन देखने को मिलेंगी। फिर उसके बाद यहाँ से अगर मैं यहाँ आ गया या फिर यहाँ से आ गया तो हमारे पास टू बामर देखने को मिलेंगी, और यहाँ से डायरेक्ट मैं यहाँ गिर गया तो वन लाइमन बामर पाश्चन, एक पाश्चन देखने को मिलेगी। Three two one, A is our correct answer. बहुत ही अच्छा सा ये सवाल था। ये जो छोटा सा वीडियो आपने देखा एक्चुअली एक छोटा सा पार्ट है एक छोटे से क्रैश कोर्स का, जिसमें हमने 42 वीडियोस में पूरा का पूरा फिजिक्स का कोर्स कंप्लीट कर दिया है, इलेवेंथ का भी ट्वेल्थ का भी। तो उसमें बहुत सारे क्वेश्चंस कराए हैं, बहुत सारे प्रीवियस ईयर्स क्वेश्चन कराए हैं, सारे कॉन्सेप्ट को कवर किया गया है। लिंक इज इन द डिस्क्रिप्शन. साथ में Colourful Notes की पीडीएफ भी आप वो तो अभी फ्रीली डाउनलोड कर सकते हो, सारी पीडीएफ फ्री हैं। वहीं कोर्स पेज पे आपको गूगल ड्राइव का लिंक मिल जाएगा, डाउनलोड कर लो। और हम मिलते हैं अगले वीडियो में।